Hello everyone, myself Rajat Singh. Welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Good evening, good evening to all of you guys. Good evening Anant, Himanshi, Rakesh, GS, Sukhi, Mushtaq, Prajwal, सभी को गुड इवनिंग बेटा। हाँ बेटा, उसमें रिकॉर्डेड भी वीडियो मिलती हैं, जो क्लासेस हो गई हों, जो बैचेस हो गए हों, उनकी सारी रिकॉर्डेड वीडियो भी मिल जाती है, ठीक है। तो सभी लोग फटाफट जल्दी जल्दी जुड़ जाओ यार, जल्दी से जुड़ जाओ, सेशन करेंगे मज़ेदार आज, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे, है ना। <clears throat> एक बार कंफर्म जरूर कर दीजिए आप सभी लोग कि आप सभी को मेरी आवाज़ जो है वो क्लियर आ रही है या नहीं। कृति, रिजू, रणबीर, तेजल, अर्पिता, हिमांशी, सभी को गुड इवनिंग बेटा। मधुमिता, कृति, अक्षय, रश्मि, ठीक है। और जो भी बच्चे महापैक लेना चाहते होंगे जाके चेक कर लेना, स्टोर पे अभी भी ये ऑप्शन दिखा रहा है डबल वैलिडिटी का, तो डबल वैलिडिटी अभी भी मिल रही है। स्टोर मतलब अड्डा के ऐप पे जाइए, सर्च कीजिए सिविल इंजीनियरिंग का महापैक, वहाँ पे आपको छः महीने और ट्वेल्व मंथ के दो पैक दिखाई देंगे। छः महीने पे छः महीने के एक्स्ट्रा वैलिडिटी दी जा रही है सेम प्राइस में, जिस प्राइस में आपको सिक्स मंथ का पैक मिलता है, और ट्वेल्व मंथ वाले पे ट्वेल्व मंथ। तो आप जाके चूज़ कर सकते हैं और यूज़ करिए Y two nine three code, तो आपको डबल वैलिडिटी और साथ ही साथ डिस्काउंट भी मैक्सिमम मिल जाएगा सेवेंटी एट परसेंट का एप्लीकेशन के थ्रू, ठीक है गाइज। इसी तरीके से बाकी ये कुछ न्यू बैचेज हैं एस एस सी JE का, प्री प्लस मेंस का अठारह तारीख से स्टार्ट हो रहा है नया बैच, तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते होंगे S S C JE pre plus main का बैच जरूर ज्वाइन करिएगा। जो jkssb की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी एक बैच आ चुका है, वो भी अपना ज्वाइन कर सकते हैं बैच। और UPPSC AE का तो सेकंड बैच के बारे में आपको बता ही चुका हूँ। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट होंगे यूज़ करिए मेरा कोड वाई टू नाइन थ्री और इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इन सभी बैचेस पे मिल जाएगा, ठीक है। चलो गाइज, और ये कुछ ओल्ड बैचेस हैं एस एस सी JE के, जिसमें ऑलरेडी आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाती हैं, तो ये बहुत मिनिमम प्राइस में दिए जा रहे हैं, इसको भी आप जाके देख सकते हो अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो, ठीक। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और आज के सेशन में हम लोग करेंगे मज़ेदार क्वेश्चन सर्वेइंग के, और आई होप कि आशा कर सकता हूं कि आप सभी के जवाब फटाफट आएंगे कमेंट सेक्शन में। जल्दी से जल्दी आप लोग को पार्टिसिपेट करना है। और जिन लोगों ने सेशन को देख रहे हैं, जो अभी फ़िलहाल में लाइव हैं, बिल्कुल सत्तर अस्सी बच्चे जो भी हैं, उन बच्चों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। एटलीस्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी जो रैंडम भी क्लासेस होती हैं यूट्यूब पे, एटलीस्ट जो फ्री की क्लासेस हैं वो आपको पहुंच सके, उनके नोटिफिकेशन मिल सके। तो ज़रूर चैनल को गाइस सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन प्रॉपर मिलते रहें, ठीक है। उस पर वीडियो बना के बता दूंगा सौरभ, ठीक है। चलिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, फटाफट जवाब दीजिए, फटाफट जवाब दीजिए, उसको डिस्कस कर लेंगे आंध्र प्रदेश वाला भी। पहले इसको इसको यहाँ पे इस सेशन को स्टार्ट करते हैं मज़ेदार तरीके से, जल्दी से जल्दी। और एक बार देखो, पहला क्वेश्चन करते के साथ ही सभी लोग फटाफट सेशन को यार लाइक भी कर दो, ताकि नोटिफिकेशन जो है, रिकमेंडेशन जो है बाकी बच्चों तक पहुंच सके। फटाफट सेशन को आप लोग लाइक भी कर दीजिए। आपको अगर सेशन मेरा अच्छा लगता है, ठीक, आपको चीज़ें समझ में आती हैं तो ज़रूर आप सेशन को लाइक भी कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, to determine the length of a bridge propose to a built across a wide river, the surveying method of choice would be, the surveying method of choice would be, कौन सा मेथड हम लोग चूज करेंगे अगर हमें एक ब्रिज बनाना है, ठीक। Determine the length of a bridge, एक लेंथ, ब्रिज की लेंथ निकालनी है। Propose to built across a wide river, एक वाइड रिवर है उसके अक्रॉस बनाया जा रहा है, उसकी लेंथ निकालनी हो तो कौन सा मेथड इनमें से चूज करेंगे। यहाँ पे जो गिवन ऑप्शंस हैं, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, हाइड्रोग्राफिक, यार पानी के अंदर जाके तो करना नहीं है। हाइड्रोग्राफिक सर्वेइंग क्या करते हैं, वाटर, लार्ज वाटर बॉडी जो पानी के अंदर जाके कर रहे हैं। यहाँ पे मेजरमेंट ब्रिज की लेंथ का करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन पढ़ा कीजिए, कुछ लोग हाइड्रोग्राफिक पे जाते हैं। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, टेकोमीटर, टेकोमीटर से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस पता कर ली जाती है। चूंकि लार्ज डिस्टेंस है तो लार्ज डिस्टेंस के लिए चेन सर्वेइंग यूज नहीं करते हैं, चेन सर्वेइंग का यूज करते हैं स्मॉलर डिस्टेंस के लिए। ट्रायंगुलेशन तो प्रोसेस है यहाँ पे, बिल्कुल ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। थोड़ा सा सोचोगे तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है बच्चे, ए ऑप्शन इज करेक्ट. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, हीलियोग्राफ के बारे में पूछा है। एक इंस्ट्रूमेंट होता है, यहाँ पे साइड में फिगर दिखाई दे रहा है आपको, इसके बारे में आपको बताना है कि which one of the following is correct. यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये आपको बताना है। फटाफट पढ़िए क्वेश्चन और बताइए। Heliograph is a type of, यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है instrument use for recording the movement of sun, sun के मूवमेंट को रिकॉर्ड करने के लिए। दूसरा लिखा हुआ है instrument use for contouring an area, किसी एरिया के लिए कंटूर मैप बनाने के लिए। Electronic distance measuring device, EDM बोल रहा है, ये बिल्कुल गलत है। सन सिग्नल, यहाँ पे तो आपको फिगर दिखा दिया तो और आसान होगा। Sun signal used in triangulation work, बताइए इसका इसका आंसर, प्रॉपर आंसर क्या होगा। ये देखो सन की फोटोग्राफी के लिए यूज होता है, सन की फोटोग्राफ्स लेने के लिए, उसमें सन के सिग्नल का यूज करते हैं। यहाँ पे मिरर लगे होते हैं, उन मिरर की मदद से सन सिग्नल का यूज करके हम लोग प्रॉपर इससे मेजरमेंट उसकी फोटोग्राफ्स वगैरह लेते हैं और ट्रायंगुलेशन प्रोसेस में भी यूज करते हैं। बिल्कुल डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है बच्चे, यहाँ पे ए ऑप्शन नहीं, यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। D option is correct, D is correct option, ठीक है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन।
The map projection in which the angle between any pair of short line is represented correctly is called. Map का वो प्रोजेक्शन जिसमें किसी भी शॉर्ट लाइन के बीच का एंगल करेक्टली रिप्रेजेंट किया गया हो, उस प्रोजेक्शन को क्या बोलते हैं? चार ऑप्शंस लिखे हुए हैं, conformal projection, equidistant projection, azimuthal projection, equal area projection. Which one is correct? यहाँ पे चारों में से कौन सा करेक्ट है? आपने देखा भी होगा, ये तो आपने जनरली बचपन में भी देखे होंगे, अभी भी जो बुक्स वगैरह पढ़ते हो उसमें कन्फॉर्मल प्रोजेक्शन आपने देखा होगा। आपके पूरे के पूरे ग्लोब को, अर्थ को टू डी प्लेन में कैसे बनाया जाता है, उसको कोनिकल शेप में मानते हुए उसको खोल देते हैं ना, एक कोन पे इस तरीके से जो मैप बनेगा उसको सीधा खोल देते हैं, तो इस तरीके से कर्व शेप में पूरा का पूरा मैप बन जाता है। इस तरीके से कर्व शेप में पूरा का पूरा इसमें मैप बन जाता है टू डी प्लेन में। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, कन्फॉर्मल प्रोजेक्शन, जिसमें सभी लाइन के बीच का एंगल्स वगैरह प्रॉपर तरीके से रिप्रेजेंटेड होता है। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। जो लोग तुक्का मार रहे हैं, नहीं जानते हैं, तो वो समझ लें कि तुक्का मारने में क्या अंजाम होता है, आप लोग को दिख रहा होगा, क्लियरली आपको पता चल रहा होगा कि तुक्का लगाने से क्या नुकसान और फायदे होते हैं। चलिए नेक्स्ट, इफ ये एल है यार, इफ एल इज द, ये एल है length L, if L is the measured length of a line then the compensating error are proportional to, length में जो एरर होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? If L is the measured length of a line then the compensative error, compensating error are proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होता है compensating error? Which one is correct? ये ऑप्शंस तो आप सभी लोग बता पाओगे, आई होप कि ये, ये आंसर, इसका आंसर तो सभी लोग बता सकते हो बिल्कुल। इसका आंसर क्या हो जाएगा? A option is correct, A option is correct, root of L बिल्कुल करेक्ट है, ए ऑप्शन करेक्ट है, इसका आंसर तो सब बता देंगे। आगे अब तो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आएंगे, आप लोग उम्मीद कर सकता हूं कि आप लोग सारे क्वेश्चन का सही सही जवाब दीजिए। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ये लिखा हुआ थोड़ा सा अच्छे से नहीं है, लेकिन मैं पढ़ देता हूँ। If H is the difference in height between the end points of the chain length L, the slope correction is approximately equal to, slope correction किसके बराबर होगा ये पूछा है, ठीक। Two H cube upon L square, two H square upon L, H upon two L और H square upon two L. Which one is correct? D option, hundred percent D option is correct. यहाँ पे डी ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएंगे। आप लोग पता है slope correction is minus H square upon two L के बराबर होता है। Slope correction is always negative. यहाँ पे मैग्नीट्यूड में दिए हुए हैं ऑप्शंस, माइनस प्लस नहीं लिखा हुआ है, इसलिए आपको डी ऑप्शन टिक करना होगा, अदरवाइज माइनस होता है, आपको पता है, सबको पता है, ठीक। नेक्स्ट।
Clogging of chain rings with mud introduce, clogging of chain rings, clog, clog मतलब फंस जाना, मड के कीचड़ की वजह से जो चेन की रिंग्स हैं अगर वो फंस गई हैं तो उसकी वजह से कौन सी एरर देखने को मिलेगी। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार ऑप्शन पढ़िए और विच वन इज करेक्ट ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर फटाफट बताइए। Welcome Ajay, welcome. UP triple S C JE में आपको building material, estimation and costing, ये सारे सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ लो, ये सब सब्जेक्ट तो पूछे जाने ही हैं hundred percent. Water resource engineering. Clogging of chain rings with mud introduced, which one is correct. थोड़ा सा सोचोगे तो समझ में आ जाएगा। कई लोग तो बस ऑल ऑफ द अबव देख के तुरंत ऑल ऑफ द अबव बोल दिए, ये भी नहीं सोचा आप लोगों ने कि यहाँ पे पॉजिटिव क्यूमुलेटिव एरर लिखा है, यहाँ पे नेगेटिव क्यूमुलेटिव एरर लिखा है, दोनों कैसे सही हो जाएगा, दोनों में से कोई एक ही तो सही होगा। डी ऑप्शन बोलने वाले तो धन्य हैं भैया। अब मैंने बोला है कि ऑल ऑफ द अबव दिखा रहे तो आपको सोचना है, ये नहीं बोला कि ऑल ऑफ द अबव दिख जाए तो उसको टिक कर देना है। देखो आपको पता है कि clogging of mud, clogging of chain rings with mud, mud की वजह से चेन रिंग जो क्लॉग्ड हो जाएंगे, फंस जाएंगे, उसकी वजह से चेन की लेंथ क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी ना। चेन की लेंथ क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी। चेन की लेंथ घटती है तो करेक्शन क्या होता है, नेगेटिव, नेगेटिव करेक्शन होता है, नेगेटिव करेक्शन होगा। और ये नेगेटिव करेक्शन हर मेजरमेंट में यूज होगा, मतलब जुड़ता जाएगा ना, जुड़ता जाएगा, क्यूमुलेटिव नेचर का होगा। हर मेजरमेंट में पहली बार रखोगे चेन को, दूसरी बार रखोगे उस बार भी नेगेटिव आएगा, बार बार एरर आती जाएगी, जुड़ता जाएगा। ये तो पहली बात लेस होगी चेन की लेंथ तो, लेकिन नेगेटिव करेक्शन लिखा हुआ, अगर करेक्शन नेगेटिव तो एरर कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव, पॉजिटिव एरर, एरर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। तो एरर पॉजिटिव हो जाएगी और क्यूमुलेटिव हो जाएगी, आपस में जुड़ती जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, A option is correct, A option is correct. ठीक है, ठीक, ए ऑप्शन इज करेक्ट. तो थोड़ा सा टूटो मत इस तरीके से, ऑल ऑफ द अबव पे मत टूटा करो, सोचा करो थोड़ा सा यार, बड़ा आसान है, सब चीजें आसान है, बस केवल थोड़ा सा सोचना है आपको। Next, the maximum length of offset depends on, ये तो बता दोगे, कई बार कराया है यूट्यूब पे, अगर यूट्यूब की क्लासेस जो रेगुलरली ले रहे होंगे इसका जवाब तो सही दे देंगे। गुड इवनिंग बेटा प्रज्वल, जल्दी जल्दी आओ यार। और लाइक्स केवल 47 है, 47 लाइक से काम नहीं चलने वाला है मेरे सेशन में। मेरे सेशन में लाइक होने चाहिए लाइव व्यूअर से ज़्यादा। 96 और 100 लोग लाइव वॉच कर रहे हैं तो इसका मतलब लाइक्स यहाँ पे अब अब 150 होने चाहिए, ठीक, 100 से ऊपर एटलीस्ट होने चाहिए, ठीक है। तो फटाफट यार सेशन को लाइक भी कर दो आप लोग, ठीक है। The maximum length of offset depends on, जल्दी से बताइए, length of the tape.
Importance of the object, nature of the ground और scale of the map. Scale of the map पे डिपेंड करता है, इसका टर्म भी आता है लेंथ ऑफ ऑफसेट निकालने में। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे, स्केल ऑफ द मैप, ठीक है, scale of the map, D option is correct, बिल्कुल। Next, the smaller angle made by the survey with the, ये द लिखा है, टी एच ई है, with the true meridian is known as. देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Smaller angle made by the survey line with the true meridian, true meridian से बनने वाला स्मॉलर एंगल सर्वे लाइन के लिए क्या कहलाता है? True bearing, azimuth, grid meridian, magnetic bearing, which one is correct? यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर एट्थ का कौन सा करेक्ट है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर एट्थ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जल्दी से बताओ यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। कई लोग ए और बी में कंफ्यूज होंगे, तो यहाँ पे अच्छे से पढ़ लो बेटा। यहाँ पे ट्रू मेरिडियन लिखा हुआ है, ये ट्रू मेरिडियन से, ट्रू नॉर्थ से कोई एंगल अब लिखा हुआ है ना, smaller angle made by the survey line with the true meridian is known as, ठीक, स्मॉलर एंगल लिखा हुआ है, स्मॉलर एंगल लिखा हुआ है ट्रू मेरिडियन से, तो इसको क्या बोल सकते हो स्मॉलर एंगल को? स्मॉलर एंगल यहाँ पे पढ़िए, smaller angle made by the survey line with the true meridian is known as. अब यहाँ पे बियरिंग का सिस्टम तो नहीं लिखा हुआ है कि होल सर्कल बियरिंग सिस्टम है या फिर रिड्यूस बियरिंग सिस्टम है। मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड जो होता है यूज करते हैं हम लोग ट्रू मेरिडियन से जब एंगल मेजर करते हैं, तो उसके लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड क्या होता है? एजीमुथ। एंगल मेजर कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल एंगल, उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है एजीमुथ। जब ट्रू बेयरिंग और एजीमुथ दोनों दिया रहे तो आपको एजीमुथ पे टिक लगाना है, ये बात अच्छे से याद रखना है, इसीलिए कंफ्यूज हो रहे थे कुछ लोग यहाँ पे, इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बिल्कुल सही कह रहे हो ज्वेल, लेकिन मैं बता रहा हूँ जो उस बात को ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे जब दोनों ऑप्शन रहे ना तो अब आपको एजीमुथ पे ही टिक लगाना है, अदरवाइज ये एजीमुथ नहीं होता तो आपका ट्रू बेयरिंग पे आप टिक लगाते, बिल्कुल करेक्ट होता हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number nine, the graduated ring of the prismatic compass has its zero at, has its zero at. अब यहाँ पे दो फिगर भी नीचे मैंने डाल दिए हैं, यहाँ पे देखो इस इस क्वेश्चन के नीचे, हालांकि ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आएगा तो आपको ये फिगर नहीं दिए होंगे। यहाँ पे फिगर दिया थी, इसमें एक सर्वेयर है, एक प्रिज्मेटिक कंपास है। आपको आई थिंक दिखाई भी नहीं दे रहा होगा, थोड़ा जूम कर दूंगा, लेकिन सबसे पहले इसका आंसर बताओ आप लोग, ठीक।
बिल्कुल नहीं मोहम्मद तौहीद, जहाँ भी पढ़ा होगा गलत पढ़ा होगा, ध्यान से देखिएगा उसको। Which one is correct? South, south बिल्कुल करेक्ट है, साउथ। अगर आपको प्रिज्मेटिक कंपास लिखा हुआ है, प्रिज्मेटिक कंपास, ये वाला फिगर जो है ये प्रिज्मेटिक कंपास का है, ये वाला फिगर प्रिज्मेटिक कंपास में, इसमें साउथ पे जीरो होता है और यहाँ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम लोग मार्किंग करते हैं। जीरो के बाद यहाँ पे 90, यहाँ पे 180, यहाँ पे 270, ठीक है। सर्वेयर कंपास में क्या होता है, नॉर्थ ऊपर और साउथ नीचे होता है। ईस्ट और वेस्ट को हम लोग क्या करते हैं, इंटरचेंज कर देते हैं। ईस्ट को इधर रिप्रेजेंट करते हैं, वेस्ट को इधर रिप्रेजेंट करते हैं, ताकि मेजरमेंट जो हो वो सही हो पाए। निडल जो डिफ्लेक्ट होगी ईस्ट से इधर तो वो प्रॉपर एंगल मेजर कर पाए। इसमें भी जीरो यहाँ पे मेंशन करते हैं और 90 डिग्री इधर, इधर 90 डिग्री, ठीक है। रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में मेजरमेंट होता है सर्वेयर से, और प्रिज्मेटिक से होल सर्कल बेरिंग सिस्टम में मेजरमेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, 100% ए ऑप्शन इज करेक्ट. आगे बढ़े नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और बताइए इसका आंसर बताइए। Question number 10, question number 10, the ratio of curvature effect to that of refraction is, the ratio of curvature effect to that of refraction. Curvature correction आपने पढ़ा है, रिफ्रैक्शन करेक्शन भी पढ़ा है, इन दोनों का रेशियो आपको पता है कि कर्वेचर करेक्शन अगर सी आर है तो मान लो सीसी कर्वेचर करेक्शन है और रिफ्रैक्शन करेक्शन सी आर है, तो सी आर इक्वल टू क्या होता है, one by seventh of C C. इसको पॉजिटिव लेते हैं, इसको नेगेटिव लेते हैं, इसको नेगेटिव लेते हैं। वैल्यू भी आपको पता होगी, point zero seven three, point zero seven eight five D square और point six seven three D square, ये सारी वैल्यूज़ आपको पता होंगी, ठीक है। उसकी point zero one one two D square, ठीक, टोटल करेक्शन वगैरह सबकी। ये पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है। यहाँ पे दोनों का रेशियो पूछा है तो क्या हो जाएगा, रेशियो सेवन हो जाएगा, ठीक। दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। One upon one by seven is seven, D option is correct. Next, next question, in levelling the effect of refraction may be taken as dash of that of curvature. वही क्वेश्चन घुमा फिरा के उसी तरीके का पूछ लिया, सेम। रिफ्रैक्शन का जो इफेक्ट होता है वो कितने टाइम्स होता है कर्वेचर के, तो आप सभी को पता है कि मैग्नीट्यूड, जो कर्वेचर का मैग्नीट्यूड आता है उसके वन बाई सेवेंथ के बराबर होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। A option is correct, hundred percent A option is correct. अगला, नेक्स्ट, अगला question, in plane table the intersection method is preferred when object to be plotted are. Intersection method हम कब प्रेफर करते हैं गाइज, आप लोग को बताना है, जल्दी से जल्दी बताइए। प्लेन टेबल सर्वेइंग में इंटरसेक्शन मेथड कब प्रेफर किया जाता है? जब हम लोग प्रेफर करते हैं जब हमारे पास क्या होता है, इसका आंसर पहले सबसे पहले दो, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर दीजिए। ए, मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं ए, बिल्कुल। जब हमारे पास ऑब्जेक्ट बहुत लार्ज दूरी पे होता है तब हम लोग क्या करते हैं, मैनुअली चेन से मेजरमेंट नहीं करते हैं। चेन से मेजरमेंट, लार्ज डिस्टेंस का मेजरमेंट चेन से नहीं किया जाता है। अनड्यूलेटेड ग्राउंड रहे और लार्ज दूरी रहे, डिस्टेंस बहुत लार्ज हो, वहाँ पे हम लोग मेजरमेंट चेन से नहीं करते हैं, वहाँ पे इंटरसेक्शन मेथड यूज़ करते हैं। इंटरसेक्शन मेथड से रेज जो दोनों एक दूसरे को कट करती हैं उसको प्रॉपर स्केल से कन्वर्ट करके ग्राउंड डिस्टेंस को निकाल लिया जाता है। सी ऑप्शन जो दिया हुआ है यहाँ पे large distance with the high tree, ये गलत होगा। हाई ट्रीज रहेंगे तो वो पॉइंट दिखाई नहीं देंगे ना, हाई ट्रीज वाला इसका कोई चक्कर ही नहीं है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट है यहाँ पे, large distance, A option is correct, A option यहाँ पे करेक्ट है। Next question number thirteen, question number thirteen देखिए और इसका आंसर आप लोग बताइए। To minimise error in fly levelling, fly levelling में एरर को मिनिमाइज करने के लिए क्या करते हैं? इनफैक्ट आपको लेवलिंग में भी लिखा हुआ है, फ्लाई लेवलिंग ना भी मिले, लेवलिंग मिले, हाँ थोड़े से लेट कमेंट मुझे शो होते हैं, बिल्कुल लैग रहता है यूट्यूब पे सभी सेशन में, हर सेशन में लैग रहता है, क्योंकि आप लोग जो कमेंट करते हो शो हो रहे हैं। इतना अच्छा सिस्टम बना रखा है एक तो इस इसके लिए तो बहुत अच्छी बात है कि ताकि एजुकेशन जो है इंडिया में इतना अफोर्डेबल हो गया, यूट्यूब भी बहुत हेल्प किया बच्चों की, और इनफैक्ट बहुत ज़्यादा इसमें थोड़ा बहुत लैग है वो भी धीरे धीरे क्या पता आगे जाके ख़त्म हो जाए। सेशन को लाइक कर दो यार, देखो दीप भी कह रहा है सेशन को लाइक करिए आप लोग सभी लोग जितने भी लोग जुड़े हुए हो। यहाँ पे क्या पूछा है, minimising error in a fly levelling, कैसे मिनिमाइज होगा फ्लाई लेवलिंग में एरर? ऑप्शंस पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन लिखा हुआ है the reduce level, the reduce level of the staff station should be equal, R L equal हो जाए ऐसा तो जरूरी है नहीं। The instrument should be at equal distance from the staff, बिल्कुल स्टाफ से इंस्ट्रूमेंट को क्या करेंगे, बराबर बराबर दूरी पे। The instrument should be at equal distance from the staff station, staff station जहाँ पे रहेगा इंस्ट्रूमेंट को उससे इक्वल दूरी पे, इधर एक बार इधर से और एक बार दूसरे साइड से, इस तरीके से रीडिंग लेंगे तो वो दोनों एरर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देती है। यहाँ पे क्या हो जाएगी, एरर मिनिमाइज हो जाएगी या नेग्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है, खत्म हो जाएगी। B option is correct, B option correct है यहाँ पे, B option is correct. Next next question देखिए, the alidade is used in, alidade का यूज हम कहाँ करते हैं ये पूछा है इसमें।
ठीक, एलिडेड का यूज़ हम कहाँ करते हैं, जल्दी से जल्दी बताइए मुझे। Which one of the following is correct? यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? चेन सर्वे में, प्लेन टेबल सर्वे में, कंपास सर्वे में या फिर थोडोलाइट सर्वे में? ठीक, बिल्कुल अजय, क्या करूँ यार, मैं तो इसलिए बोलता हूँ, देखो सेशंस वगैरह लाइक करने के लिए मैं तो इसलिए बोलता हूँ आप लोगों को, क्योंकि सेशंस लाइक कर, करने से होता क्या है कि जैसे ये वीडियो है यूट्यूब खुद रिकमेंड करता है उन बच्चों तक। बहुत सारे बच्चे होते हैं कि यहाँ पे मैं भले कितना भी अच्छा पढ़ाऊँ, बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको ये वीडियो नहीं मिल पाएगी, ना तो देख पाएंगे, सर्च करेंगे नहीं देखते होंगे, विजिट नहीं करते होंगे चैनल, तो नहीं मिलेगी उनको। लेकिन आपके लाइक्स वगैरह से बस इतनी हेल्प होती है कि वो लाइक्स जैसे बढ़ते हैं, ज़्यादा होते हैं, तो वीडियो को रिकमेंड करता है यूट्यूब अलग अलग चैनल्स पे, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक वो वीडियो की रीच पहुंचती है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ते हैं हमसे आके। और मुझे भी अच्छा लगता है कि जब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे एक जगह आके पढ़ते हैं। ठीक, next, alidade plane table surveying, B option is correct, बिल्कुल करेक्ट है। ठीक, इसके लिए क्या करते हैं, ये साइटिंग डिवाइस है, यहाँ से हम लोग देखते हैं दूसरे पॉइंट को, ऑब्जेक्ट को, स्टाफ को, और उसके थ्रू यहाँ पे लाइन भी ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग प्लेन टेबल पे। ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। The sensitivity of bubble tube can be increased by, sensitivity of bubble tube can be increased by, bubble tube की सेंसिटिविटी को इंक्रीज किया जा सकता है, कैसे इंक्रीज होगी? ऑप्शंस पढ़िए। सेंसिटिविटी लिखा हुआ है, सेंसिटिवनेस नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे अच्छे से पढ़ के बताना है आपको। Increasing the diameter of the tube, increasing the radius of the curvature of the tube, increasing the length of the tube, none of the above. और ये अंडरलाइन कर देता हूँ, यहाँ सेंसिटिविटी लिखा हुआ है। आपको पता है कि आर की वैल्यू बढ़ाने पे increasing the radius of the curve, R की वैल्यू बढ़ाने पे क्या होता है, सेंसिटिवनेस क्या हो जाता है, घटता है, सेंसिटिवनेस घटता है, सेंसिटिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, सेंसिटिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, B option is correct. Next, sensitiveness sensitivity में जिनको कंफ्यूजन होगा सोचा करो एक बार, थोड़ा सा एक बार पढ़ के अच्छे से लिख लेते हो फॉर्मूला, तो उसके बाद थोड़ा सा सोचा कीजिए। सेंसिटिवनेस पूछा है, सेंसिटिविटी पूछा है। Next, reciprocal levelling is done when, reciprocal levelling is done when, reciprocal levelling हम कब करते हैं? ऑप्शंस पढ़िए और बताइए विच वन इज करेक्ट. इस क्वेश्चन का आंसर बताइए विच वन इज करेक्ट.
Ground is uneven, ground is flat, balancing of site is not possible, none of the above. Which one is correct? अब यहाँ पे लेवलिंग की बात हो रही है, रेसिप्रोकल लेवलिंग। आपको बता चुका हूँ कि रेसिप्रोकल लेवलिंग की बात तभी करते हैं जब हमारे पास ग्राउंड ऐसा हो जिसमें कोई रिवर या कोई ऐसा ऑब्जेक्ट आ जाए जो ऑब्जेक्ट जहाँ पे हम लोग लेवलिंग स्टाफ को या फिर इंस्ट्रूमेंट को नहीं रख सकते हैं बीच में, जैसे रिवर, ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है जिसके एक एंड से दूसरे एंड पे देख तो सकते हैं लेकिन वहाँ पे बीच में हम लोग इंस्ट्रूमेंट को सेट नहीं कर सकते हैं। साइटिंग पॉसिबल हो लेकिन वहाँ पे लेवलिंग या वगैरह या इंस्ट्रूमेंट को सेट करना पॉसिबल ना हो। तो ग्राउंड इज अनइवन, ये तो ऑप्शन गलत है। ग्राउंड इज अनइवन ग्राउंड के लिए नहीं करेंगे। अनइवन ग्राउंड मतलब अनड्यूलेटेड ग्राउंड है, बराबर नहीं है, अनइवन है ग्राउंड। अनइवन में आपका नीचे भी जा सकता है ये और ऊपर भी जा सकता है, ये भी तो अनइवन है, लेकिन हिल वगैरह बीच में आ जाए तो आपको यहाँ पे रेसिप्रोकल लेवलिंग प्रेफर नहीं करते हो। इस बात को सोचो, हिल आ जाए तो प्रेफर करोगे क्या रेसिप्रोकल लेवलिंग? नहीं करोगे, तो ये ऑप्शन तो आपका गया। ग्राउंड इज फ्लैट, कोई मतलब ही नहीं है फ्लैट ग्राउंड के लिए रेसिप्रोकल लेवलिंग करना। Balancing the site is not, site balancing possible ना हो, मतलब एक साइड दूसरे साइड में रख के ये पॉसिबल ना हो, इंस्ट्रूमेंट को एक साइड से दूसरे साइड पे साइड बैलेंसिंग पॉसिबल ना हो, इसका भी ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे आपका डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, D option, none of the above, कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे बस केवल रिवर या फिर ऐसा कोई पॉन्ड, लेक, ऐसा कोई ऑब्जेक्ट आ जाए बीच में जहाँ पे साइटिंग पॉसिबल है और बीच में आपको लेवल या इंस्ट्रूमेंट सेट करना पॉसिबल नहीं है, वहाँ पे हम लोग करते हैं reciprocal levelling. D. Next, refraction correction. Next देखिए रिफ्रैक्शन करेक्शन, रिफ्रैक्शन करेक्शन के बारे में पूछ रहा है। ऑप्शन ए लिखा हुआ है completely eliminate the curvature correction, partially eliminate the curvature correction, adds the curvature correction, adds to the curvature correction और has no effect on the curvature correction. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा साधारण सा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन इसको बोलूँगा, क्योंकि कर्वेचर करेक्शन अगर सीसी है तो रिफ्रैक्शन करेक्शन क्या होता है, वन बाई सेवेंथ ऑफ सीसी, लेकिन अगर सीसी नेगेटिव होता है तो इसको हम लोग पॉजिटिव लेते हैं। ये रिफ्रैक्शन करेक्शन जो सीआर होता है ये इसमें जुड़ता है, इसको क्या करता है, इसमें जुड़ता है तो क्या करेगा, इस माइनस वाली वैल्यू को कम करेगा ना, इस इसकी वैल्यू को क्या कर देगा, कम करेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है, तो इसको एलिमिनेट करता है, सीसी को कम करेगा, रिड्यूस करेगा, एलिमिनेट करेगा, लेकिन पूरी तरीके से एलिमिनेट कर पाएगा क्या, नहीं कर पाएगा। इसमें जुड़ने के बाद भी कितना होता है, सिक्स बाई सेवन सीसी, तो पूरी तरीके से तो एलिमिनेट नहीं कर पाता है, लेकिन पार्शियली एलिमिनेट करता है, कुछ हद तक एलिमिनेट करता है। ये B option is correct, B option is correct, B option is correct.
नेक्स्ट, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और बताइए इसका आंसर। अच्छा क्वेश्चन है, बड़े क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है, ऑप्शंस देख के कई बार इजी हो जाता है, आसान हो जाती हैं चीज़ें। The following consecutive reading were taken with a dumpy level. Dumpy level द्वारा ये सारी की सारी रीडिंग ली जा रही हैं। 0.695, 1.525, समथिंग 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 ये दिया हुआ है आपको, रीडिंग्स दी हुई हैं। The instrument was shifted after the third and fifth reading, मतलब तीसरी और पांचवी रीडिंग के बाद इंस्ट्रूमेंट को क्या किया जा रहा है, शिफ्ट कर दिया जा रहा है। ये तीसरी रीडिंग है और ये पांचवी रीडिंग है, ठीक। द रीडिंग्स इतना एंड इतना, ये दो रीडिंग है, इन दोनों रीडिंग के बारे में पूछ रहा है कि ये दोनों रीडिंग क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं, ये वाली रीडिंग और ये वाली रीडिंग क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं। ऑब्वियस सी बात है कि तीसरी रीडिंग के बाद अगर इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट कर दिया जा रहा है, मतलब पहली ये, दूसरी ये, तीसरी ये ली गई, इसके बाद शिफ्ट किया गया, तो ये वाली रीडिंग जो होगी इसको क्या बोलोगे आप लोग, इस रीडिंग को गाइज आप लोग बोल सकते हो ये रीडिंग क्या हो गई, fore bearing, fore bearing, fore bearing या सॉरी बियरिंग नहीं, फोर साइट बोलेंगे, फोर साइट ही हो जाएगा क्या, 2.395। उसके जस्ट बाद वाली रीडिंग दोबारा पूछ लिया ये वाली, तो जैसे ही इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करते हैं, मैंने बताया आपको पचासों बार कि जैसे ही इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करते हैं उसी स्टाफ पे जिस पे हमने पहले वाली रीडिंग लिया था उसी स्टाफ पे एक और रीडिंग ली जाती है, उसके बाद वाली रीडिंग जो होती है उसको बैक साइड बोलते हैं, जहाँ पे नई पोजीशन पे शिफ्ट कर दिया वहां से ये वाली रीडिंग मिली, इसको क्या बोलेंगे, बैक साइड रीडिंग। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, पहला वाला ये फोर साइट है और दूसरा वाला ये बैक साइड रीडिंग है, A option is correct. Next, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और इसका जवाब दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर करो सभी लोग फटाफट। The correction for refraction as applied to the staff reading is, refraction correction जो कि स्टाफ द्वारा अप्लाई किया जाता है इसके बारे में पूछ रहा है। The correction for the refraction as applied to the staff reading is, correction for the refraction as applied to the staff reading. Refraction correction का फॉर्मूला पूछ रहा है बेटा, रिफ्रैक्शन करेक्शन का फॉर्मूला लेकिन दूसरे तरीके से पूछ रहा है, ये D square by two R के टर्म्स में पूछ रहा है। आपको पता है कि D square by two R क्या होता है, कर्वेचर करेक्शन आता था, minus D square by two R. इसका डेरिवेशन भी बताया मैंने, ठीक, यूट्यूब की क्लास में भी बताया, वहां से भी देख सकते हो, बैचेज में भी पढ़ाया है, यूट्यूब पे सर्वेइंग के पूरे लेक्चर्स पढ़े हैं, वहां से भी देख सकते हैं आप लोग। और सी आर जो होता है इसका वन बाई सेवन टाइम्स होता है पॉजिटिव साइन के साथ D square by two R. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, A option is correct, A option is correct.
यहाँ पे आप लोग ए ऑप्शन जिन लोगों ने बोला है, दीप, ट्रेवल, इंजीनियर मुकेश, स्वरण, जितेंद्र, वैभव, मुकेश, रूपा, देवाशीष, शांत, बिल्कुल आरती, आपका आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, नहीं बाकी भी प्लेन टेबल के भी थे क्वेश्चंस, तो अच्छे से देखो, सारे क्वेश्चंस थे। If the horizontal distance between the staff point and the point of the observation is d, then the error due to curvature of the earth is proportional to, curvature का एरर जो होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा? आपको पता है कि सी आर यहाँ पे सी सी जो है कर्वेचर करेक्शन ये point zero seven eight five D square होता है, minus point zero seven eight five D square, D square के प्रोपोर्शनल होता है, proportional to D square. Which one is correct? C option is correct. Error बोला है तो एरर के लिए पॉजिटिव साइन हो जाएगा ये, ठीक, एरर के लिए पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक, ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और बताइए। The type of surveying which requires the least official work, type of surveying which requires the least official work. Least official work मतलब क्या हुआ? जिसमें ऐसी सर्वेइंग जिसमें आपको ऑफिस में आके ज़्यादा काम ना करना पड़े, मतलब साइट पे ही सारे के सारे वर्क ऑलमोस्ट हो जाएं, साइट पे मेजरमेंट भी हो जाए, रीडिंग भी हो जाए, प्लॉटिंग भी हो जाए, सब कुछ हो जाए, ऐसी कौन सी सर्वेइंग होती है? पढ़िए यहाँ पे, tachometry, trigonometric levelling, plane table surveying and theodolite surveying, which one is correct? यहाँ पे प्लेन टेबल सर्वेइंग, आपको पता है कि प्लेन टेबल सर्वेइंग में हम लोग रीडिंग साइटिंग दोनों एक साथ करते हैं, प्लॉटिंग, जिससे कि हमारा टाइम बचता है, लेकिन इसमें एरर आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, एरनियस हो जाता है, इसलिए मेजरमेंट जो होता है उसमें एरर ज़्यादा रिफ्लेक्ट होते हैं, ठीक, सी ऑप्शन, टाइम बच जाता है इसमें। Intersection method of detailed plotting is most suitable for, intersection method for detailed plotting is most suitable for, intersection method detailed plotting के लिए कहाँ पे सुटेबल होगा? यार सीधी सी बात है, सुटेबल वहाँ पे होगा जहाँ पे आप चेन से मेजरमेंट आसानी से नहीं कर पाओगे, ठीक। प्लेन एरिया में तो चेन से मेजरमेंट कर लोगे, अर्बन एरिया हो, फॉरेस्ट हो, जहाँ पे चेन से मेजरमेंट, फॉरेस्ट में तो ट्रीज वगैरह होंगे, वहाँ पे तो आप साइटिंग भी नहीं कर पाओगे प्रॉपर दूर दूर के पॉइंट की। हिली एरियाज यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका, हिली एरियाज, जहाँ पे आपको चेन से मेजरमेंट करने में प्रॉब्लम हो लेकिन साइटिंग हो जाए, वहाँ पे आप हिली एरियाज में ये यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल, ठीक है, सी ऑप्शन इज करेक्ट.
अगला next, three point problem can be solved by, three point problem can be solved by, methods पढ़े होंगे उसमें अगर आपने डिप्लोमा में, तो ये आपको याद होगा थ्री पॉइंट प्रॉब्लम के लिए कौन कौन से मेथड होते हैं। ये लेमन्स मेथड और या फिर बेसल्स मेथड, ये सब साइंटिस्ट के नाम है, इन्होंने मेथड्स दिए हैं थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही। ट्रेसिंग प्रॉपर नहीं है, पेपर होगा, ट्रेसिंग पेपर मेथड होगा, यहाँ पे प्रॉपर लिखा हुआ है, पेपर है ये, ट्रेसिंग पेपर मेथड है, ठीक है। Which one is correct? All of the above. अब कुछ लोग ये सोच रहे होंगे सर इसका बोलूं कि ना बोलूं ऑल, बिल्कुल बोल लो बेटा, ये तो सही है आपका, ठीक है। डी को लॉक कर दिया मैंने। Question number twenty four, question number twenty four देखिए और फटाफट बताइए इसका आंसर। बिल्कुल आरती, अवतार, संजीव, बिल्कुल इसका आंसर बताओ। The two point problem and the three point problem are method of, यहाँ पे एक कंफ्यूजन कुछ लोगों को हो सकता है ए ऑप्शन में और डी ऑप्शन में। ओरिएंटेशन, ट्रेवर्सिंग, रिसेक्शन, रिसेक्शन में आपने पढ़ा है कि रिसेक्शन में ही हम लोग टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को फेस करते हैं। ओरिएंटेशन में भी टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। ऑब्वियस सी बात है, समवॉट रिलेटेड टू ओरिएंटेशन भी, ओरिएंटेशन से रिलेटेड कैसे है, क्योंकि आपको पता है कि आप जब ले जाओगे, सेट करोगे प्लेन टेबल को, उसका ओरिएंटेशन प्रॉपर कैसा था वो भी एडजस्ट करना होता है आपको पोजीशन के साथ साथ। तो ये ऑप्शन आपको ए और बी दोनों ही करेक्ट है, यानी कि आपका डी ऑप्शन करेक्ट है, यहाँ पे डी ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक, D option is correct, hundred percent D option is correct. Next, अगला बोडिच रूल, बोडिच रूल पढ़ाया है मैंने। Bowditch rule is applied to, Bowditch rule को कहाँ अप्लाई करते हैं? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से जल्दी बताइए। An open traverse for a graphical adjustment, a close traverse for adjustment of closing error, determine the effect of local attraction, none of the above. कौन सा करेक्ट है? हाँ बता दूंगा अजय, अगर आरसीसी की क्लास अगर लग जाती है तो एक बार मैं बोलूँगा, अगर लग जाती है तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा, ठीक। An open traverse for a graphical adjustment, a closed traverse for adjustment of closing error. आपको बताया कि क्लोजिंग एरर के लिए हम लोग Bowditch rule, transit rule, transit rule, axis method, graphical method, ये चार मेथड यूज करते हैं टू रिमूव या to find the closing error, to correct the, to adjust the closing error. बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, B option is correct, hundred percent B option आपका करेक्ट है यहाँ पे। जो भी लोग बोल रहे हैं बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बी को लॉक कर दिया।
Angle between the prolongation of the preceding line and the forward line of the traverse is called as. Angle between the prolongation of the preceding line and the forward line, मतलब प्रोलॉन्ग मतलब बढ़ाना, प्रोलॉन्गेशन मतलब होता है क्या, बढ़ाना। प्रीसीडिंग लाइन, पिछले वाली लाइन को बढ़ा दिया हमने, पिछली वाली लाइन को हमने बढ़ा दिया। जैसे दो लाइन थे यहाँ पे इस तरीके से, तो ये जो है पिछली वाली लाइन को हमने क्या किया, एक्सटेंड कर दिया, बढ़ा दिया। तो angle between the prolongation of the preceding line and the forward line, ये वाला एंगल क्या कहलाता है ये पूछा है, दिस एंगल। इसको आपको बताया ना, this is known as deflection angle, इसको हम लोग डिफ्लेक्शन एंगल बोलते हैं। इंटरसेक्शन एंगल कौन सा होता है, अंदर वाला, ठीक। ये क्या होता है, डिफ्लेक्शन एंगल, डिफ्लेक्शन एंगल बोलते हैं। A option is correct, A option is correct, A को लॉक कर दिया, बिल्कुल करेक्ट है, कर्व्स में भी पढ़ाया है ये मैंने। A option is correct. अगला, next, horizontal distance obtained by tachometric observation. Horizontal distance obtained by tachometric observation, tachometer से जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेजर करते हो उसमें ऑप्शन दिए हुए हैं। Required slope correction, slope correction की जरूरत नहीं पड़ती है टेकोमेट्रिक में। कि टेकोमेट्रिक इक्वेशन आपको पता है ना, D equal to K S plus C. Required tension correction, chain से खींच के तो कर नहीं रहे हो चेन या टेप से। Required slope correction and tension correction, do not required slope and tension correction, slope और टेंशन करेक्शन की रिक्वायरमेंट वहां पे बिल्कुल भी नहीं होती है, ठीक। हाँ, रोज़ छः बजे से क्लासेस होती हैं, छः बजे से। कुछ लोग तो बिल्कुल अब नए नए आते हैं तो उनको पता ही नहीं रहता। यूट्यूब वगैरह पे देख लिया करो यार, आप लोगों को engineers adda पे आपको डेली मेरे नोटिफिकेशन आपको एक दिन पहले ही मिल जाते हैं, एक दिन पहले ही आपको क्लास का शेड्यूल मिल जाता है। डेली छः बजे से ही होती है ये क्लास, और दोपहर में दो बजे से आपको कंसेप्ट की class. D option is correct. Next, overturning of the vehicle on a curve can be avoided by using. कोई व्हीकल अगर कर्व पे ओवरटर्न हो रहा है, पलट रहा है, तो उसको अवॉइड कैसे कर सकते हैं? अवॉइड मतलब उसको रोक, बचा कैसे सकते हैं व्हीकल को? ओवरटर्निंग कब होगी? जब स्ट्रेट रोड को अचानक से हमने क्या किया, कर्व रोड के साथ जोड़ दिया। तो यहाँ से व्हीकल जाएगा, इस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जीरो था, जैसे ही कर्व सेक्शन पे गया इस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लग गया, कितना, M V square by R. अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को दो तरीके से कम कर सकते थे, एक तो सुपर एलिवेशन प्रोवाइड किया जाए, सुपर एलिवेशन प्रोवाइड कर दे, और दूसरा ट्रांजिशन कर्व। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करा देते हैं। यहाँ पे क्या किया जाता है, ट्रांजिशन कर्व, इन दोनों के बीच में हम क्या करते हैं, ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कराते हैं।
ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कराने से क्या हो जाता है, कर्व पे ओवरटर्निंग की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। डी ऑप्शन इज करेक्ट, यहाँ पे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ट्रांजिशन कर्व। ठीक है, चलिए next question number 29, question number 29, if the degree of curve is 1 degree then the radius of the curve is. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको चेन लेंथ ना दिया हो तो आपको वही फॉर्मूला यूज करना है 1720 वाला। आपको पता है कि डिग्री ऑफ कर्व दे दिया तो आर की वैल्यू पूछ लिया, 1720 डिवाइडेड बाई डी। यहाँ पे डिग्री ऑफ कर्व 1 डिग्री दिया हुआ है तो 1720 डिवाइडेड बाई 1 कितना आंसर हो जाएगा, 1720 मीटर। ये B option is correct, B option is correct, B option is correct. यहाँ पे बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा गाइज, है ना। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। An upgrade of 1.5% is followed by an downgrade of 0.5% at the rate of change of the gradient is 0.2% per 20 meter chain, then the length of the vertical curve is. यहाँ पे अपग्रेड दे दिया, डाउनग्रेड दे दिया और 0.2% पर पर 20 मीटर, 20 मीटर के लिए आपको दे दिया 0.2% का ग्रेड। तो यहाँ पे आप ग्रेडियंट में चेंज देख लो कितने का आ रहा है, n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n1 माइनस एन टू। इसको हम निकालेंगे 1.5 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और 0.5 हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 2%। 0.2% के लिए कितना है लेंथ, 20 मीटर, तो 2% के लिए कितना हो जाएगा, 20 अपॉन पॉइंट टू इंटू टू, कितना हो जाएगा ये 200 मीटर। ये बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, यहाँ पे वही क्वेश्चन था जैसे आप लोग बचपन में पढ़ते हो कि 10 रुपए के 5 आम तो 2 रुपए का कितना आम, वही है ना, वही क्वेश्चन है। ठीक, चलिए नेक्स्ट आगे देखिए, agonic line is the line joining points having. Agonic line, agonic line क्या होती है इसके बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। Agonic line is the line joining points having. Question number 31।
सीधी सी बात है, जब भी अगोनिक, ये सब टर्म आइसो, ठीक है, ये सब आइसो पेंटा, ये सब हेक्सा, ये सब सब जो टर्म आए हैं ये सब अपने कंट्री के तो है नहीं, लेकिन हम लोग इसको फॉलो करते हैं क्योंकि भाई उन लोगों ने दिया होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे जब अगोनिक लाइन दिखाई दे यानी कि जीरो डिक्लिनेशन, अगोनिक जहाँ पे अगोनिक लिख जाए, जहाँ आइसोगोनिक मिले, आइसो टर्म मिले, वहाँ पे मतलब इक्वल डिक्लिनेशन। जब सेम डिक्लिनेशन आपको दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे आइसोगोनिक लिखा होगा तो सेम डिक्लिनेशन या फिर इक्वल डिक्लिनेशन हो जाएगा। अगोनिक लिखा हुआ मिलेगा तो आपको क्या हो जाएगा, जीरो डिक्लिनेशन को मिलाने वाली लाइन। डिक्लिनेशन आपको पता है ना, ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का angle, horizontal angle between the true meridian and the magnetic meridian is the is known as declination. ठीक है, हॉरिजॉन्टल एंगल होता है। ये ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, zero declination. Next, the true length of a line is known to be 200 meter. When this is measured with a 20 meter tape, the length is 200.80 meter. अगर 20 मीटर की लेंथ है तो इसको कैपिटल एल मान लेते हैं और इसकी ट्रू लेंथ मतलब स्मॉल एल आपको दे रखा है 200 मीटर, एल डैश दे रखा है 200.8, ये मेजर्ड लेंथ है। आपसे पूछा है कैपिटल एल डैश चेन की लंबाई कितनी होगी, लिखा हुआ है ना the correct length of the chain 20 metre tape is, tape की लंबाई कितनी होगी आपको पता है 20 into two hundred true into true equal to कर दिया two hundred point eight into L dash, तो निकालना ही है, एल डैश आपको निकालना है। ठीक, इसको नोट कीजिए। ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एल डैश का आंसर, एल डैश का आंसर हो जाएगा आपका 19.92, 19.92 आपका आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन इज करेक्ट, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, A option is correct. Next next question देखो। An observer standing on the deck of a ship just see the top of a lighthouse which is 30 meter above the sea level. एक lighthouse है जो कि 30 मीटर ऊपर है, मतलब H1 की वैल्यू 30 मीटर दे दिया। If the height of the observer's eye is 10 meter above the sea level, जो height of observer है वो H2 की वैल्यू कितना दिया है 10 मीटर, मतलब जो ऑब्जर्वर देख रहा है उसको लाइट हाउस को उसकी हाइट जो डेक पे खड़ा होगा शिप के उसकी हाइट 10 मीटर दे रखा है। और यहाँ पे एक टर्म लिख रहा है जस्ट सी, मतलब जस्ट सी वाली कंडीशन में दोनों मैक्सिमम दूरी पे होंगे, उनके बीच की दूरी निकालनी है। Then the distance between the observer and the lighthouse will be nearly equal to the observer और लाइट हाउस के बीच की दूरी d1 plus D two equal to D निकाल लेंगे दोनों की दूरी।
एक से डी वन की वैल्यू क्या फॉर्मूला आपको पता है, three point eight five five under root H one plus three point eight five five under root H two. H one H two की वैल्यू पुट करो यहाँ पे, एच वन की वैल्यू रूट थर्टी है और इसकी वैल्यू रूट टेन है, इसमें थ्री पॉइंट एट फाइव फाइव का मल्टीप्लाई करिए, ये आपको डी की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ से वैल्यू आ रही होगी थर्टी थ्री पॉइंट थ्री किलोमीटर में आती है ये वैल्यू। डी जो मिलेगा किलोमीटर में मिलेगा, एच को रखते हैं मीटर में। इसको डिस्टेंस ऑफ विजिबल हॉरिजॉन ये आपको पढ़ाया है मैंने, बताया भी है, आप लोगों को पता भी होगा। C option is correct, C option is correct. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपको जितना आ रहा है ना आप उतने आंसर करो। अपने को जेन्युइनली अपने देखना है कि जेन्युइन कितने तुम हो, ठीक है। जो अपने अपने को देख रहे हो अपने को देखिए, जितने जेन्युइन हो आप, आप जेन्युइन रहने की कोशिश करो, सॉल्व करो ऑन द स्पॉट, ठीक है। नेक्स्ट अगला, the property of autogenously curved for automobiles are given by. जो भी ऑटोमोबाइल्स होती हैं, जो व्हीकल्स होते हैं, उनके लिए जो ऑटोजेनियसली या फिर ऑटोजेनस कर्व जो बनाए जाते हैं, ऑटोजेनस टर्म ये यूज़ किया जाता है उन कर्व्स के लिए जहां पे व्हीकल्स जो है फ्रीली मूव कर सके, फ्रीली मूव कर सके, आसानी से फ्रीली उस कर्व पे व्हीकल मूव कर पाए, तो उसको बोलेंगे ऑटोजेनस कर्व। अब ऑटोजेनसली कर्व डिज़ाइन किया जाता है उन ऑटोमोबाइल्स के लिए। यहाँ पे उसका जो शेप होता है उसका शेप रखते हैं हम लोग लेमनिस्केट, ये बर्नौली लेमनिस्केट, लेमनिस्केट या बर्नौली लेमनिस्केट बिल्कुल एक ही है, सेम है। C option is correct, C option is correct, C option is correct, ठीक है, सी ऑप्शन इज करेक्ट. बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे बच्चों की बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, डेफिनेटली बहुत सारे बच्चे तीन तीन साल से कई सारी बुक्स लगा चुके हैं, चार साल पाँच साल से पढ़ाई कर रहे हैं, तो इनफैक्ट उनको क्वेश्चंस याद हो जाते हैं। तो कंपैरिजन उन उनसे आपको खुद को नहीं करना है, आपको अपना कंपैरिजन करना है। तो सबसे पहले अपने को उस लायक बनाओ, आप पढ़िए, खूब ज़्यादा पढ़िए, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज कीजिए। कंपटीशन यहाँ पे आंसर देने से बिल्कुल कम या ज़्यादा नहीं होने वाला है, कंपटीशन का डे बाय डे बढ़ता जा रहा है, आप लोग को बस केवल फोकस करना है अपने ऊपर, ठीक है। Which one of the following statement statement best defines a level surface, best defines a level surface. Level surface की बात कर रहा है, लेवल सरफेस के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला लिखा हुआ है लेवल सरफेस, आपको बताया ना कि जो अर्थ सरफेस मीन सी लेवल के पैरेलली जितने भी सरफेस बनते हैं उनको लेवल सरफेस बोलते हैं, mean sea level, mean spheroidal surface के, ठीक। और वो परपेंडिकुलर किससे होगा? ग्रेविटेशनल के लाइन के। यहाँ पे पढ़िए, पहला पढ़िए, हॉरिजॉन्टल सरफेस बिल्कुल पहले ही गलत लिख दिया, हॉरिजॉन्टल सरफेस तो होता नहीं है, कर्व्ड होता है। Curved surface every element of the which perpendicular to the spheroidal shape of the earth. Spheroidal shape के परपेंडिकुलर नहीं होता है, स्फेरॉइडल शेप जो अर्थ का स्फेरॉइडल शेप होता है उसके पैरेलली होता है लेवल सरफेस। पैरेलली जितने सरफेस बनाते जाओगे मीन सी लेवल के।
Plane surface which is perpendicular at all the points to the direction of gravity. Plane surface यहाँ पे लिख दिया, प्लेन सरफेस फिर गलत लिख दिया, कर्व्ड सरफेस लिखना चाहिए। Curved surface which is perpendicular to the direction of gravity at every point. ये कर्व्ड सरफेस जो है अर्थ के चारों तरफ, जिसके हर पॉइंट पे ग्रेविटेशनल डायरेक्शन क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। ग्रेविटी की डायरेक्शन क्या होगी, हर पॉइंट पे परपेंडिकुलर होगी, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेवल सरफेस बोलते हैं, लेवल सरफेस। तो डी ऑप्शन इज करेक्ट, यहाँ पे डी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा आपका, D option is correct. I hope कि आज का सेशन आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा, क्वेश्चंस अच्छे थे, बहुत सारे क्वेश्चंस अच्छे थे, आपको मजा आया होगा आज के सेशन को अटेंड करके, ठीक है। इसी तरीके के सेशन डेली लेके आऊँगा, कल भी आपसे मिलूंगा दोपहर में दो बजे और शाम को छः बजे यूट्यूब पे। और बाकी जो बच्चे पेड क्लासेस में पढ़ रहे हैं वो अपनी क्लासेस को इसी तरीके से कंटिन्यू रखिए, प्रैक्टिस करिए यूट्यूब पे, पेड क्लासेस में पढ़ाई कीजिए, नोट्स बनाइए प्रॉपर तरीके से। और जो भी आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन है, मैं आशा करता हूँ कि आप जल्द से जल्द उन एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकें। थैंक यू गाइज, आज के सेशन को अटेंड करने के लिए सभी का शुक्रिया, ठीक है। और बाकी जिन बच्चों को बैचेस ज्वाइन करना होगा यार, ज़रूर ज्वाइन करके अपनी क्लासेस को प्रॉपर वे में स्टडी स्टार्ट कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए जो महापैक्स हैं इनके अंदर सारे के सारे एक्सेस मिल जाते हैं, टेस्ट सीरीज और लाइव बैचेस। जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड होंगे ज्वाइन कर सकते हैं। सिविल इंजीनियरिंग का महापैक Y two nine three coupon code use करोगे तो इसमें आपको डिस्काउंट मैक्सिमम मिल जाएगा और डबल वैलिडिटी भी आपको ऐप स्टोर पे दिखाया जा रहा होगा, दिख रहा होगा अभी आज के डेट में, आप जाके परचेज कर सकते हैं उसको, ठीक है। Okay okay, thank you so much, thank you so much, ठीक है, थैंक यू गाइज। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड होंगे बैचेस को ज्वाइन करने के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, कूपन कोड यूज़ कर लेना वाई टू नाइन थ्री। और साथ ही साथ जो एस एस सी JE के नए बैचेस में ज्वाइन करके अपनी स्टडी को कंटिन्यू करना चाहते हैं, S S C JE civil engineering का 500 स्टूडेंट के लिए ये बैच है। ये सिविल इंजीनियरिंग का प्री प्लस मेंस के लिए दोनों के लिए है, अठारह तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। तो इस सिविल इंजीनियरिंग के बैच को आप एस एस सी JE के पॉइंट ऑफ व्यू से technical non technical complete classes के लिए इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी बैच छब्बीस सौ या सत्ताईस सौ रुपये में, सत्ताईस सौ के आसपास में मिल जाएगा एप्लीकेशन पे। कूपन कोड वाई टू नाइन थ्री जब आप अप्लाई करेंगे तब, ठीक है। Okay guys, thank you, thank you so much. चलो एंड करते हैं आज का सेशन, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में।